अगर आपने ALP का फॉर्म भर दिया है या आप भरने वाले हो तो आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए फॉर्म भरने से पहले, नहीं तो आपका फॉर्म भरना ना भरना एक जैसा रहेगा, क्योंकि आपका फॉर्म भरने का कोई मतलब नहीं रहेगा, पेपर देने का कोई मतलब नहीं रहेगा। वो जानकारी है आपकी आई टेस्ट। आई टेस्ट का आपके लिए पता होगा कि जो ALP है उसके मेडिकल में सिक्स बाई सिक्स की आँख होनी चाहिए, मांगी जाती है कि आपकी छः बाई छः की आँख होनी चाहिए। तो छः बाई छः की आँख फॉर्म भरने से पहले आप कैसे चेक कर सकते हो घर बैठे, बिल्कुल सौ परसेंट सही तरीका मैं बताने वाला हूँ, क्योंकि आप प्राइवेट मेडिकल और सरकारी अस्पताल या मेडिकल में नहीं जा पा रहे हो तो घर बैठे बहुत ही आसानी से आप चेक कर लेना, उसके बाद ही आप फॉर्म भरना तो आप जानना बेहतर रहेगा। क्योंकि अगर उसमें आँख में आपका सिक्स बाई नाइन भी हुआ ना तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, आपका C B T one, C B T two, psycho में पास ही हो जाओगे, कोई मतलब नहीं निकलने वाला है। तो चेक कैसे करना चलिए मैं बता देता हूँ। तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। गाइज ये होता है एक स्टैंडर्ड स्नेलन चार्ट, इसी को लेकर आप कहीं भी गवर्नमेंट या प्राइवेट अस्पताल में जाते हो तो इसी चार्ट पर आपका टेस्ट किया जाता है आँख का। बहुत ही सिंपल होता है, बस आपको समझना है। ये चार्ट जो है ना, इसका पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या अपने टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, इसका पीडीएफ आप निकलवा लेना, इसका नियम समझ लेना ध्यान से, तभी आप सही से टेस्ट कर पाओगे, ठीक है। इसको प्रिंट करवा लेना अच्छे हाई क्वालिटी में, ठीक है, हाई रेजोल्यूशन में। और आप कहीं भी दीवार पर छः मीटर की दूरी पर इसको लगा दीजिए, या फिट से नापना चाह मापना चाहते हो तो बीस फीट की दूरी माप लेना, बीस फीट की दूरी पर लगा देना और दीवार से जहाँ पर आप लगाओगे उससे बीस फीट की दूरी पर आप खड़े हो जाइएगा। इसकी चार्ट की और आपकी दूरी बीस फीट या छः मीटर होनी चाहिए, ठीक है, समझ लेना ध्यान से। एक काम हो गया। दूसरा काम ये है, जब भी आप आई टेस्ट करोगे ना तो आपको सबसे पहले राइट हैंड की आँख को टेस्ट करना है, लेफ्ट हैंड की आंख को अपने हाथ से या किसी भी ऑब्जेक्ट से बंद करना है। बंद करके सबसे पहले राइट हैंड की राइट साइड की आंख को टेस्ट करना है, देन उसके बाद आपको लेफ्ट साइड की आंख को टेस्ट करना है, क्योंकि दोनों का अलग-अलग विजन भी हो सकता है। इसलिए सबसे पहले आपको एक आंख को टेस्ट करना, वो भी राइट साइड की। एक आंख को आपके लिए बंद कर लेना, हाथ से बंद करना या फिर किसी ऑब्जेक्ट से बंद कर लेना है। ऐसे ही जब राइट साइड की चेक हो जाएगी तो लेफ्ट साइड की जब आप चेक करोगे तो राइट साइड की आंख को बंद कर लेना, ठीक है। अब चेक क्या करना है इसमें, कैसे आप देखोगे, तो यहाँ पर मैं समझा देता हूँ। जब भी आप देखोगे तो आपको अगर इस सबसे ऊपर का ऑब्जेक्ट दिख रहा है तो आपकी आंख मानी जाती है सिक्स बाई सिक्सटी या ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड, ठीक है। अगर आपको सेकंड वाली लाइन दिख रही है ना गाइज, तो आपकी मानी आंख मानी जाती है ट्वेंटी बाई हंड्रेड या सिक्स बाई थर्टी सिक्स। अगर आपको थर्ड वाली लाइन क्लियरली दिख रही तो आपकी आंख मानी जाती है ट्वेंटी बाई सेवेंटी या six by thirty, six by eighty, ठीक है। अगर आपको फोर्थ वाली लाइन क्लियर दिख दिख रही तो आपकी लाइन, आपकी आंख मानी जाती है सिक्स बाई एटीन या ट्वेंटी बाई फिफ्टी, ठीक है। मैं यहाँ पर ज़्यादातर आपको six by six, six by nine पढ़ा होगा तो मैं आपके लिए मीटर में बता देता हूँ, ठीक है। अगर आपको ए वाली लाइन दिख रही है ना तो आपकी आंख मानी जाती है यहाँ पर सिक्स बाई ट्वेल्व। अगर आपको ए वाली लाइन दिख रही तो आपकी आंख मानी जाती है सिक्स बाई नाइन। अगर आपके लिए ए वाली लाइन क्लियरली सिक्स मीटर दूर से दिख रही ना तो आपकी आंख मानी जाती है सिक्स बाई सिक्स, ठीक है। अगर आपको ए वाली लाइन क्लियर क्लियरली दिख रही है छः मीटर दूर या बीस फीट दूर से, तो आपकी आंख है सिक्स बाई सिक्स, यानी कि आप बिल्कुल परफेक्ट फिट हो ALP या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। तो ठीक है, ये आपको घर बैठे टेस्ट कर लेना है, बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है, इसको टेस्ट जरूर कर लेना, देन उसके बाद आप फॉर्म डालना ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो ये थोड़ी सी जानकारी थी बट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, तो मैंने सोचा आपके लिए बता देता हूँ, बहुत ही हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। अगर जानकारी वीडियो हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सभी दोस्तों में शेयर कर देना ताकि सभी दोस्तों की जानकारी हो जाए। अगर चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ऐसी और जानकारी मिलती रहती है। और ALP का जो टेक्निकल पार्ट है उसकी बहुत अच्छे से यहाँ पर तैयारी कराई जाएगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, तो सब्सक्राइब कर लेना। इसकी तैयारी बहुत अच्छे से कराई जाएगी क्योंकि उसमें आपके लिए क्वालिफाई होना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप जो टेक्निकल पार्ट होता है उसमें फेल हो जाते हो तो पूरा एग्जाम में फेल हो जाओगे, कोई मतलब नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर आप पूरा चैनल चेक कर लेना, पूरा टेक्निकल टेक्निकल स्टडी इस चैनल पर होती है, टेक्निकल आपको बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thanks for watching and bye bye.